नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी तीसरी बार पीएम बनेंगे या राहुल गांधी, सर्वे में दिखा जनता का मूड। लोकसभा चुनाव 2024 की सरगर्मियों के बीच और पहले फेज के मतदान से दो दिन पहले एक सर्वे रिपोर्ट सामने आई है। Survey news platform Daily Hunt द्वारा कराया गया था और इस ट्रस्ट ऑफ द नेशन 2024 सर्वे की रिपोर्ट अब देश के सामने रखी गई है। लेकिन इस सर्वे में जो नतीजे सामने आए हैं वह काफ़ी चौंकाने वाले हैं। बता दें, चुनाव मतदान शुरू होने से पहले भावी प्रधानमंत्री को लेकर जनभावना जानने के लिए यह सर्वे कराया गया था। हर बार की तरह इस बार भी मुख्य मुकाबला भाजपा और कांग्रेस के बीच है। भाजपा का पीएम फेस नरेंद्र मोदी को माना जा रहा है, वहीं कांग्रेस का पीएम फेस राहुल गांधी को बताया जा रहा है। दोनों में से देश का प्रधानमंत्री कौन बनना चाहिए, इस सवाल पर जनता का सर्वे कराया गया। बता दें, सर्वे रिपोर्ट के अनुसार इकसठ प्रतिशत लोगों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार के कामों से संतुष्टि जताई है। वहीं तिरसठ प्रतिशत लोगों का मानना है कि इस बार लोकसभा चुनाव में भाजपा के नेतृत्व वाला एनडीए गठबंधन जीतेगा। वहीं चौंसठ प्रतिशत का कहना है कि नरेंद्र मोदी ही प्रधानमंत्री बने। वहीं इक्कीस पॉइंट आठ प्रतिशत लोग राहुल गांधी के पक्ष में हैं। वहीं दिल्ली के संतावन पॉइंट सात प्रतिशत लोगों की पहली पसंद पीएम मोदी हैं और राहुल गांधी को चौबीस प्रतिशत वोट मिले हैं। वहीं उत्तर प्रदेश के अठहत्तर पॉइंट दो प्रतिशत लोगों की पहली पसंद भी पीएम मोदी ही हैं। श्री रामनवमी पर सीएम चंपई ने की अपील, भ्रामक खबर फैलाने से बचे। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने सोशल मीडिया हैंडल से जारी खबर को लेकर अपील की है। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से जारी बयान में कहा है कि रांची के हिंद पीढ़ी लेक रोड और मेन रोड के कुछ घरों की छत पर पिछले दिनों ईंट और पत्थर देखे गए थे। इस खबर को सोशल मीडिया में चलाया गया, जिससे सोशल मीडिया पर अफवाहों और चर्चाओं का बाजार गर्म है। एक्स पर एक पोस्ट जारी कर सीएम चंपई सोरेन ने कहा है कि छत पर ईंट पत्थर मिलने को लेकर अफवाह न फैलाएं। जिन घरों की छत पर ये सामग्री मिली है उनके मालिक अलग-अलग समुदायों से आते हैं। सीएम ने कहा है कि इसे लेकर कुछ मीडिया संस्थान भ्रामक खबर चला रहे हैं, इसे रोका जाना चाहिए। उन्होंने झारखंड पुलिस को ऐसी अफवाह फैलाने वालों के खिलाफ न्यायोचित कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। झारखंड में रामनवमी के दिन सात लोगों की मौत। रामनवमी का दिन झारखंड के लिए हादसा भरा रहा, ऐसा इसलिए क्योंकि राज्य में बुधवार को दुर्घटना की वजह से सात लोगों ने अपनी जान गंवाई है, जबकि कई लोग घायल भी हो गए हैं। पहली घटना लोहरदगा की है, जहां शोभा यात्रा के दिन एक अनियंत्रित डीजे वाहन ने कई लोगों को रौंद दिया है, जिसमें दो लोगों की मौत हो गई और दो दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए। इसमें से चार की हालत गंभीर बताई जा रही है। वहीं दूसरी घटना पलामू की है, जहां एक ऑटो के दुर्घटनाग्रस्त होने से तीन लोगों की मौत हो गई। इस घटना में भी एक की हालत गंभीर है। तीसरी घटना चतरा की है, जहां दो बच्चियों की मौत स्नान करने के दरमियान हो गई। वहीं तीनों को बचा लिया गया है।
जमशेदपुर में लंगूर ने मचाया हंगामा, दो वनकर्मी घायल। रामनवमी के दिन बुधवार को टाटा नगर रेलवे स्टेशन पर फिर से लंगूर के पहुँचने से पूरे स्टेशन परिसर में हड़कंप मच गया। लगभग तीन घंटे तक लंगूर ने स्टेशन पर जमकर उत्पात मचाया। इस दौरान अफरा तफरी मची रही। सूचना मिलने पर पहुँचे वन कर्मियों ने पहले तो स्टेशन के बाहर एक पिंजरा लगाया, इसमें केला लगाया ताकि लंगूर पहुँचे और उसको पकड़ा जा सके, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इसके बाद वन कर्मियों ने रेल कर्मियों की मदद से लंगूर को पकड़ने की कोशिश की। इस दौरान लंगूर ने दो वन कर्मियों पर हमला कर दिया, जिससे दोनों घायल हो गए। दोपहर लगभग दो बजे से शाम पाँच बजे तक लंगूर स्टेशन परिसर में उत्पात मचाता रहा। झारखंड में तीन दिन तक हीट वेव का येलो अलर्ट जारी। झारखंड में तीन दिन तक हीट वेव का येलो अलर्ट जारी किया गया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र ने स्पेशल बुलेटिन जारी करके यह जानकारी दी है। इसमें कहा गया है कि कम से कम तीन दिनों तक झारखंड के कई जिलों में उष्ण लहर यानी हीट वेव का असर देखा जाएगा। आईएमडी येलो अलर्ट में बताया गया है कि 19 अप्रैल से 21 अप्रैल तक झारखंड के कम से कम सात जिलों में लोगों को भीषण गर्मी का प्रकोप झेलना पड़ेगा। वहीं रांची स्थित मौसम केंद्र के प्रमुख अभिषेक आनंद ने बताया है कि उन्नीस, बीस और इक्कीस अप्रैल को कोल्हान प्रमंडल के साथ साथ संताल प्रमंडल के जिलों में भी उष्ण लहर की स्थिति बनेगी। इस दौरान लोगों को विशेष सावधानी बरतने की सलाह भी मौसम विभाग की ओर से दी गई है। लातेहार में बाइक सवार चार युवकों की मौत। झारखंड के लातेहार में मंगलवार देर रात बड़ा हादसा हुआ था, जिसमें बाइक सवार चार युवकों की मौत हो गई है। वहीं दो गंभीर रूप से घायल लोग फ़िलहाल इलाजरत हैं। घटना हेरहंज थाना क्षेत्र की है। घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस घटनास्थल पर पहुँची थी और शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया था। वहीं घायलों को इलाज के लिए बालूमाथ अस्पताल में भर्ती कराया गया। शुरुआती घटना में दो की ही मौत हुई थी, लेकिन बाद में अन्य दो लोग की भी मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक बालूमाथ पांकी मुख्य पथ पर हेरहंजगंज थाना क्षेत्र अंतर्गत होम्बू गाँव में दो बाइक के बीच जोरदार टक्कर हो गई थी। लोहरदगा में रामनवमी शोभा यात्रा को अनियंत्रित डीजे वैन ने रौंदा। लोहरदगा ज़िले में रामनवमी के दिन एक हादसा हो गया है। शोभा यात्रा के दौरान बुधवार को डीजे वाहन अनियंत्रित हो गया और कई लोगों को रौंद दिया है। इसमें दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई और दो दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए। चार की हालत गंभीर बताई जा रही है। वैन के दुर्घटनाग्रस्त होने की वजह से एक महिला की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। एक दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए हैं। सभी घायलों को आनन फानन में सदर अस्पताल पहुँचाया गया। सभी का सदर अस्पताल में इलाज चल रहा है। बताया जा रहा है कि दुर्घटना में कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। ऐसे चार लोगों को राजधानी रांची स्थित Rajendra institute of medical sciences में भेज दिया गया है। घटना के बाद राणा चौक पर अफरा तफरी मच गई।
बीएड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र जारी। झारखंड में आयोजित होने वाली बीएड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा में बैठने वाले हैं तो आपके लिए बड़ी खबर है। दरअसल राज्य संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के लिए लिंक जारी कर दिया है। अभ्यर्थी आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें, बीएड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा इक्कीस अप्रैल को आयोजित की जाएगी। परीक्षा सुबह साढ़े दस बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक संचालित होगी। इस प्रवेश परीक्षा में लगभग चौवन हजार अभ्यर्थी शामिल होंगे। यह परीक्षा रांची, धनबाद, जमशेदपुर, बोकारो, दुमका और पलामू जिला मुख्यालय स्थित विभिन्न केंद्रों पर होगी। खूंटी से पीएलएफआई के एरिया कमांडर सहित दो उग्रवादी गिरफ्तार। झारखंड की राजधानी रांची से सटे खूंटी जिले में पुलिस ने दो उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। इनमें से एक एरिया कमांडर है। पुलिस ने बताया है कि प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन People's Liberation Front of India के कमांडर समेत दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इनके पास से देसी कट्टा, गोली व अन्य सामान भी बरामद हुए हैं। खूंटी पुलिस ने बुधवार को इन्हें गिरफ्तार किया है। पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया है कि पीएलएफआई के इन उग्रवादियों को रनिया के जंगल से गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार पीएलएफआई उग्रवादियों के नाम हर्ष गुड़िया उर्फ गोदा पाहन और प्रकाश प्रमाणिक है। रामनवमी के दिन चतरा में नदी में नहाने गई पाँच बच्ची डूबी, दो की मौत। चतरा जिले में रामनवमी के दिन बड़ा हादसा हो गया है। एक नदी में नहाने के लिए गई पाँच बच्चियां डूब गई हैं। इनमें से दो की मौत हो गई, तीन बच्चियां को बचा लिया गया है। सभी बच्चियां हंटरगंज प्रखंड के डाहा गांव की रहने वाली हैं। बताया गया है कि सिंचाई के लिए नदी में गड्ढा खोदा गया था, उसी गड्ढे में बच्चियां स्नान करने के लिए उतर गई। इस दौरान पांच बच्चियां उसमें डूबने लगी। तीन बच्चियों को तो बचा लिया गया, लेकिन दो की मौत हो गई। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। बता दें, चतरा जिले के हंटरगंज प्रखंड के डाहा गांव में हादसा बुधवार को हुआ है। मृतक बच्चों की पहचान डाहा गांव की दस वर्षीय शिवानी कुमारी और छह वर्षीय देवंती कुमारी के रूप में हुई है। अंडर 16 क्रिकेट में रांची ने लोहरदगा को सात विकेट से हराया। जेएससीए अंतर जिला अंडर 16 क्रिकेट में बुधवार को रांची ने लोहरदगा को सात विकेट से हराया है। लातेहार जिला खेल स्टेडियम में टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए लोहरदगा की टीम अड़तीस पॉइंट पाँच ओवर में 118 रन बनाकर आउट हो गई है। बता दें, मनीष कुमार महतो ने सबसे अधिक सैंतालीस जबकि चैतन्य नारायण तिवारी ने इक्कीस रन बनाए हैं। रांची की ओर से सौरभ कुमार ने पाँच जबकि मोहम्मद सरोज ने तीन विकेट लिए हैं। जवाब में रांची ने तेईस पॉइंट तीन ओवर में तीन विकेट खोकर लक्ष्य हासिल कर लिया है। वहीं रांची की ओर से आदित्य लाल ने 28 व प्रत्यूष विनायक ने 25 रन बनाए हैं। सभी विश्वविद्यालय को प्रथम वर्ष की कक्षाएं अगस्त से शुरू करने का निर्देश। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने सभी विश्वविद्यालय व उच्च शिक्षण संस्थानों को हर हाल में एकेडमिक कैलेंडर की घोषणा करने व इसका अक्षरशः पालन करने का निर्देश दिया है। यूजीसी के सचिव डॉक्टर मनीष जोशी ने सभी विश्वविद्यालय के कुलपति व कॉलेज के प्राचार्य को पत्र भेजकर कहा है कि वे अपने एकेडमिक कैलेंडर की घोषणा करे। कैलेंडर में पूरी तरह से स्पष्टता होनी चाहिए ताकि विद्यार्थी व अन्य इसे समझ सके। कैलेंडर के आधार पर ही शैक्षणिक सत्र, परीक्षा कार्यक्रम और परिणाम घोषणाओं के लिए निर्धारित कार्यक्रम का सख्ती से पालन करे। बागी नेता जेएमएम की बढ़ाएँगे टेंशन, बड़े खेल की तैयारी। लोकसभा चुनाव में उम्मीदवारी का दावा वाले कई नेताओं को उनकी पार्टी ने टिकट नहीं दिया है। धीरे धीरे सभी पार्टियाँ अपने पत्ते खोल रही हैं। जिन्हें चुनाव लड़ने का संकेत या टिकट नहीं मिल रहा है, वह दूसरी पार्टी में अपनी जुगत लगाने में जुट गए हैं। बता दें, Jharkhand पार्टी ऐसे नेताओं का सहारा बन रही है। पार्टी की ओर से नाराज नेताओं को समर्थन या अपने सिंबल पर चुनाव लड़ाने का प्रयास किया जा रहा है। Jharkhand पार्टी ने राज्य की चौदह सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारने का दावा किया है। झापा ने खूंटी, दुमका, हजारीबाग, चतरा और चाईबासा में उम्मीदवारों की घोषणा भी कर दी है। वहीं झापा लोकसभा की राजमहल सीट से दावेदारी करने वाले लोबिन हेम्ब्रम और लोहरदगा से ताल ठोकने वाले चमरा लिंडा को समर्थन या अपने सिंबल पर चुनाव लड़ाने की कोशिश में जुटी है। रांची के धुरवा उप डाकघर से ढाई करोड़ की हेराफेरी का खुला राज। रांची के धुरवा उप डाकघर से दो करोड़ बावन लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ रुपये की हेराफेरी मामले में सीबीआई की रांची स्थित भ्रष्टाचार निरोधक शाखा में चार नामजद व अन्य अज्ञात लोक सेवक व निजी कर्मियों के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है। बता दें, आरोपितों में चारों नामजद धुरवा उप डाकघर से जुड़ी पदाधिकारी हैं। सीबीआई ने वरीय डाक अधीक्षक की ओर से 14 दिसंबर 2023 को दर्ज शिकायत की अपने डीएसपी के आंतरिक सत्यापन करवाई थी। सत्यापन में खुलासा हुआ है कि डाक एजेंट स्वर्गीय संतोष कुमार सिंह उप डाकघर के संबंधित आरोपित पदाधिकारियों की मिलीभगत से जालसाजी कर उक्त राशि की निकासी व हेरफेरी की थी। उड़ीसा के राज्यपाल और केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने की पूजा अर्चना। उड़ीसा के राज्यपाल रघुवर दास ने बुधवार को रामनवमी के मौके पर सिद्धगोड़ा स्थित सूर्य मंदिर स्थित श्री राम मंदिर में पूजा अर्चना की। साथ ही यहाँ महावीरी पताका का भी पूजन किया। उन्होंने सभी राम श्रद्धालुओं को रामनवमी की हार्दिक शुभकामनाएँ दी है। वहीं केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा और उनकी पत्नी मीरा मुंडा ने नवरात्रि के मौके पर पूजा अर्चना की। इस मौके पर अमरप्रीत सिंह काले, कृष्ण शर्मा काली, फानी महतो, मनोज भी उपस्थित थे। कल्पना सोरेन ने दी श्री राम नवमी की शुभकामनाएँ। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना मुर्मू सोरेन ने बुधवार को श्री राम नवमी पर्व पर राज्यवासियों को शुभकामनाएँ दी है। उन्होंने रामधारी सिंह दिनकर की कविता को उद्धृत करते हुए लिखा है कि राम तुम्हारा नाम कंठ में रहे, हृदय जो कुछ भेजो वह सहे, दुख से त्रास्त नहीं मांगू, मांगू केवल शक्ति दुख सहने की, दुर्दिन को भी मान तुम्हारी दया, आकात ध्यान मग्न रहने की।
इनके साथ ही उन्होंने अपने ग्रुप में एक वीडियो भी शेयर किया है। उन्होंने कहा है कि हम सभी को यह याद रखना चाहिए कि श्री राम भगवान ने अपने युद्ध करते समय भी अपने नीति नियमों और आदर्शों का पालन किया था। जिस तरीके से शक्तिशाली होते हुए भी उन्होंने हमेशा धैर्य एवं सहनशीलता दिखाई है। हमेशा ज्ञानी होने के बावजूद ज्ञान पाने की तत्परता दिखाई थी और जिस प्रकार से युद्ध में अपने प्रतिद्वंदियों को हराकर भी उन्हें सम्मान के दृष्टि से देखा था। आज सभी को भगवान राम के आदर्शों को सच्चे ढंग से समझने की जरूरत है। पलामू में टेंपो ट्रैक्टर की टक्कर में तीन की मौत, कई जख्मी। मेदिनीनगर सदर थाना क्षेत्र के पोखराहा में डाल्टनगंज पांकी मुख्य पथ पर बुधवार की शाम भीषण सड़क हादसा हुआ, जिसमें मां बेटी समेत तीन की मौत हो गई है, जबकि एक दर्जन लोग जख्मी हो गए हैं, जिन्हें इलाज के लिए एमआरएमसीएच समेत अन्य अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। घटना के बाद से प्रभावित परिवार में कोहराम मचा हुआ है। सूचना मिलने पर सदर सीओ प्रदीप बल्होत्रा, एसडीओ अनुराग कुमार तिवारी समेत कई प्रशासनिक पदाधिकारी एमआरएमसीएच पहुंचकर स्थिति की जानकारी ले रहे हैं। रामनवमी पर तपोवन मंदिर में उमड़ी भक्तों की भीड़। रामनवमी को लेकर राजधानी रांची बुधवार को पूरी तरह राममय हो गई है। शहर भगवा झंडे से सजा हुआ है। रांची के ऐतिहासिक तपोवन मंदिर में सुबह चार बजे से ही श्रद्धालुओं की कतार लग गई है। हाथों में बजरंगी झंडा और सिर पर राम नामी लिए भक्तों की भीड़ मंदिर में पूजा अर्चना के लिए घंटों लाइन में खड़ी दिखी। इन सब के बीच श्रद्धालुओं का उत्साह देखते ही बन रहा था। बता दें, तपोवन मंदिर के बारे में मान्यता है कि रामनवमी के अवसर पर यहाँ ध्वज पूजन के बाद घर पर ध्वज फहराने से परिवार में सुख समृद्धि के साथ साथ सकारात्मक ऊर्जा भी आती है। यही कारण है कि यह लंबे समय से चली आ रही है। यह परंपरा आज भी जीवित है। इस मौके पर कई श्रद्धालु इस मंदिर में तलवार की पूजा भी करते हैं। दीपिका पांडे सिंह के खिलाफ कांग्रेसियों ने खोला मोर्चा। कांग्रेस ने झारखंड में उम्मीदवारों को तीसरी सूची जारी कर दी है। इसके बाद पार्टी में ही विरोध के स्वर उठ गए हैं। देवघर जिला और अल्पसंख्यक कांग्रेस ने राष्ट्रीय नेतृत्व एवं प्रदेश नेतृत्व के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। बता दें, देवघर जिले ने जहां दीपिका सिंह पांडे को सबसे कमजोर एवं डमी प्रत्याशी करार देते हुए राष्ट्रीय अध्यक्ष को पत्र लिखकर अविलंब प्रत्याशी बदलने की मांग की है, वहीं अल्पसंख्यक कांग्रेस ने मुस्लिम आबादी और इसके प्रतिनिधित्व को नजरअंदाज करने का भी आरोप लगाया है। देवघर जिला कांग्रेस कमेटी ने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को पत्र लिखकर गोड्डा संसदीय सीट से प्रत्याशी के नाम पर पुनर्विचार करने की मांग की है। बोकारो में रामनवमी जुलूस को लेकर दो समुदाय में झड़प। बोकारो जिले के पिंडरा जोरा थाना क्षेत्र के जाला गांव में बुधवार की शाम रामनवमी जुलूस के दौरान दो समुदायों के बीच झड़प हो गई। मारपीट में वहां प्रतिनियुक्त मजिस्ट्रेट समेत कई ग्रामीणों को चोट लगने की खबर है। घायलों को अलग अलग अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। जानकारी के अनुसार झड़प में मजिस्ट्रेट कार्यपालक अभियंता अमृत टोपनो व ग्रामीण राजेश कैरवत के सिर में चोट लगने से मामला गर्म हो गया है। गांव में पुलिस की तैनाती कर दी गई है।
पिंडरा जोरा थाना क्षेत्र में रामनवमी का झंडा जुलूस निकाला जा रहा था। रूट चार्ट के आधार पर आमाटांड से शिव मंदिर जाला तक जुलूस पहुंचना था, लेकिन विशेष समुदाय के लोगों ने मस्जिद के पास जुलूस को रोक दिया था। रेलवे में फर्जी नौकरी देने वाले गैंग का खुलासा। सरकारी नौकरी की चाहत में कुछ लोग जालसाजों के चक्कर में फंस जाते हैं, उन्हें लाखों रुपए गंवाने पड़ते हैं, लेकिन झारखंड से एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। यहाँ एक ऐसा गैंग का खुलासा हुआ है जो लोगों को रेलवे में फर्जी नौकरी देकर सैलरी भी देते थे। बता दें, दक्षिण पूर्व रेलवे जोन की विजिलेंस टीम ने चक्रधरपुर मंडल में नौकरी दिलाने वाले ठग गिरोह का भांडाफोड़ किया है। मंगलवार को गम्हरिया के पास बीरबांस होटल में बुकिंग क्लर्क बनकर कई सप्ताह से काम करने वाले तीन युवकों को दबोच लिया है। युवकों को ट्रेनिंग देकर बुकिंग क्लर्क बनाने का झांसा देने वाले टिकट एजेंट डेविड सिंह को भी टीम ने पकड़ा है, जबकि मुख्य आरोपी अंशुमन फरार है। धन्यवाद।